बिहार में नई सरकार बने हुए तकरीबन 45 दिन गुजर चुके हैं और आज मंत्रिमंडल का विस्तार। और एक तरफ नीतीश कुमार मंत्रिमंडल का विस्तार कर रहे हैं तो दूसरे तरफ एनडीए में जो साझेदार हैं उनको जिस प्रकार सीटें दी जा रही है और सीटें छीनी जा रही है, इस पर rabri devi ने सबसे बड़ा हमला बोला है। हालांकि rabri devi बता रही हैं कि जो लोग हवा में उड़ रहे थे उनकी हकीकत क्या है। राबड़ी सुबह सुबह खेत पर निकल गई है। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री rabri devi की यह तस्वीर आपने इससे पहले नहीं देखी होगी तो देख लीजिए। क्या आपको लगता है कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री rabri devi लालू प्रसाद की तरह ही खेतों में काम भी करती हैं? लालू जब गौशाला जाते हैं तो राबड़ी खेतों में चली जाती हैं। यह अलग बात है कि यह खेत 10 सर्कुलर आवास में ही मौजूद है। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री rabri devi अपने घर में जो जगह है जहां वो खेती करती है, खेतों के बीच वो खुद मौजूद है। देखिए, जो नई फसल है उसे निकाला जा रहा है। खेत से मूली निकालते हुए rabri devi यह मैसेज दे रही है अपने घर में काम करने वाले लोगों को कि मूली खाने में इस्तेमाल कीजिए और इसके पत्ते जानवरों को दे दीजिए। राबड़ी आवास में गौशाला है, बहुत सारी गायें हैं और खुद तेजस्वी यादव ने एक वीडियो डाला था दो दिन पहले और उन्होंने इन तमाम बातें बताई थी कि जब भी वक्त मिलता है गौ की सेवा करने चले जाते हैं, गौ माता की सेवा में लग जाते हैं। लेकिन rabri devi सीधे तौर पे कह रही हैं, जिस तरीके से बिहार के अंदर महागठबंधन की सरकार टूटी और नीतीश कुमार बीजेपी के साथ चले गए, उसके बाद से rabri devi काफी हमलावर है नीतीश कुमार को लेकर। हालांकि इस पोस्ट में किसी राजनीतिक दल को दल या किसी दल के नेताओं का नाम तो नहीं लिया गया है, लेकिन rabri devi ने जिस तरीके से एक मैसेज दिया है सोशल मीडिया एक्स के माध्यम से, वो संदेश साफ है। एक तरफ बिहार में जो नीतीश कैबिनेट है एनडीए सरकार की, उसका विस्तार शाम पांच बजे और उसके ठीक पहले राबड़ी नसीहत दे रही हैं कि इंसान को जड़ों से जुड़े रहना चाहिए, जमीन के अंदर और जमीन के ऊपर दिखने और दिखाने में बहुत अंतर होता है। कहीं पेड़, पौधा, फल और पत्ते सभी इस्तेमाल हो जाती है और कहीं बस निकाल कर तोड़कर फेंक दिया जाता है। दरअसल इसका मकसद साफ है, बिहार में एनडीए की सरकार में शामिल चाचा और भतीजा के साथ बीजेपी कमोबेश यही करते हुए दिखाई पड़ रही है। बीजेपी ने चिराग पासवान को अपने साथ रखा तो पशुपति पारस को मुल्ली की पति की तरह तोड़कर फेंक दिया है। अब पशुपति का कोई वजूद नहीं बचा है। चिराग 2020 में बीजेपी से अलग थे तो पशुपति को काफी दुलार मिला था।
बीजेपी ने उनको अपने साथ रखने के लिए वो तमाम जद्दोजहद कर दी थी। चिराग को भी बेघर कर दिया गया था, चिराग को घर से निकाल दिया गया था। तब चिराग की लौ में बीजेपी नहीं लोजपा जल गई थी, लेकिन अब चिराग की लौ में चाचा पशुपति जल गए हैं। और इधर rabri devi मजे ले रही हैं। rabri devi ने तंज कसते हुए लिखा है, क्या कुछ लिखा वो भी हम आपको बता रहे हैं। दरअसल ये वीडियो देखिए, खेत में काम करते हुए rabri devi, ये मौका सियासी है, ये लोग सियासत करने वाले लोग हैं, ऐसे में इनके इन एक एक शब्दों का मतलब काफी दूर तक जाता है। सियासत करने वाले लोग खेतों में काम करते हैं तो मैसेज लोगों को यह नहीं देते हैं कि खेत में काम करना है, बल्कि खेत में काम करके वो बताते हैं कि मेहनत जिस फसल को सींचने में आपने की है, जब फसल तैयार होता है तो फिर कैसे उसका इस्तेमाल होता है, मूली को कहाँ इस्तेमाल करना है, पत्तों को, डंठल को कहाँ इस्तेमाल करना है, यह मैसेज साफ है। rabri devi लिख रही है, जड़ों से जुड़ाव ही जीवन की सच्चाई और गहराई से वास्तविक परिचय कराता है। ये जड़ों से जुड़ाव ही, परिवार में रहिए, पार्टी में रहिए, जिस परिवारवाद का आरोप अमित शाह, नरेंद्र मोदी लगा चुके हैं राजद के ऊपर, उसी परिवारवाद पर, उसी परिवार की एकजुटता को लेकर लालू परिवार हमेशा यह मैसेज देते रहा है कि उनका परिवार अच्छा है, बड़ा है और सुखी है। परिवार नहीं होता तो शायद आज लालू प्रसाद यादव जिंदा नहीं होते, क्योंकि उनकी बेटी ने ही उनको किडनी दिया था। आगे rabri devi क्या कुछ लिख रही है वो भी हम आपको बता रहे हैं कि सीधे करिए कि जड़ों से जुड़ा, जमीन से जुड़े रहिए और जड़ से जुड़ने का फायदा क्या होता है वो भी वो बता रही है। rabri devi लिख रही है, जड़ों से जुड़े रहना बंधन नहीं, असल जिंदगी है, मुक्ति नहीं बल्कि युक्ति है। जो लोग सवाल उठा रहे थे परिवारवाद पर, वो देख ले कि जो लोग जड़ से जुड़े हुए हैं वो मुक्ति नहीं है बल्कि युक्ति है, वो एक सुझाव है, वो एक बुद्धिमत्ता है, वो जो बुद्धिमानी है, वो rabri devi मैसेज देना चाहती है। और चुनावी साल है, कुछ घंटों में चुनाव की डुगडुगी बजने वाली है, लिहाजा एक दूसरे के ऊपर सलाह और निशाना दोनों साथ साथ कसा जा रहा है। बिहार के सियासत में आज का दिन बेहद खास और दिन की शुरुआत ही rabri devi के सोशल मीडिया एक्स पर किए गए पोस्ट के माध्यम से हो रहा है। सियासत इस पर भी खूब होगी, क्योंकि लालू परिवार को पता है कि सियासत में कब, कहां और क्या कहना है। आगे rabri devi लिख रही है, जड़ से जुड़े पेड़ हमेशा पल्लवित, पुष्पित, छायादार, फलदार एवं गुलजार तथा जड़ से जुड़े इंसान जानकार, जानदार, शानदार, दिलदार, हकदार और वजनदार होते हैं। अंतिम लाइन की कुछ शब्दों की हम चर्चा कर लें तो जिस तरीके से rabri devi ने यह चर्चा की है कि जो लोग जड़ से जुड़े होते हैं, अगर जड़ से जुड़े कोई इंसान होगा तो वो जानकार होगा, जानदार होगा, शानदार होगा, दिलदार होगा हकदार होगा और वजनदार होगा। और यही वजनदार फिलहाल बिहार की सियासत में चिराग पासवान दिख रहे हैं, यही वजनदार तेजस्वी यादव दिख रहे हैं, हकदार दिख रहे हैं बिहार की सत्ता के लिए। लिहाजा राजद ने पूरी कोशिश शुरू कर दी है सत्ता में वापसी के लिए। 2024 के लोकसभा चुनाव के ठीक पहले जिस तरीके से कवायद की जा रही है, अब देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि एनडीए के अंदर सीट बंटवारा में जेडीयू ने अपने हक की सीटें तो मांगी है, लेकिन समझौता क्या सीटिंग सीटों के ऊपर ही हुआ है? क्या सीटें नहीं कटी है? अगर सीटें भाजपा की कटी है तो बीजेपी ने अपने नेताओं का पर कतर दिया, चिराग ने अपने चाचा को बेदखल कर दिया। चाचा अब ना घर के रहे ना पार्टी के रहे, क्योंकि चिराग पासवान ने 2020-21 में किए गए फैसलों को फिर से दोहरा दिया है। अंतर बस इतना ही है कि वो फैसला चिराग के खिलाफ हुआ था, आज फैसला चिराग के पक्ष में हुआ है और फैसला और खेल करने वाले बीजेपी के नेता हैं। लेकिन rabri devi ने बिना किसी राजनीतिक दल का नाम लिए हुए, बिना किसी नेता का नाम लिए हुए, बिहार में नई सरकार के कैबिनेट विस्तार के ठीक पहले जिस तरीके से हमला बोला है, जिस तरीके से rabri devi ने संदेश दिया है, ये राजद के जानकार समझते हैं। लालू राबड़ी अपने समर्थकों को जो मैसेज देना चाहते हैं उसमें वो सफल हो गए हैं कि अब जड़ से जुड़े रहने वालों को ही तवज्जो दी जाएगी, व्यक्ति वही दमदार होगा जिसमें वजन होगा। यानी 2024 के चुनाव में गठबंधन के अंदर कांग्रेस और राजद के सीटों के बीच अगर तालमेल की बात की जा रही है तो केवल विरोधियों को ही नहीं, राबड़ी ने अपने सहयोगियों को भी मैसेज दे दिया है कि अगर उम्मीदवार है आपके पास, जड़ से जुड़े हुए हैं, जिताऊ हैं, तो फिर बात आगे बढ़ाइए, वरना पत्ते और डंठल अलग कर दिए जाएंगे, फल कहीं और निकल जाएगा, सब्जी किसी और चीज़ की बन जाएगी। तो जाहिर सी बात है, rabri devi के इस सोशल मीडिया पोस्ट ने बिहार की सियासत को एक बार फिर से जरूर गरमा दिया है। देखना है कि इसका जवाब अब विपक्ष के तरफ से, जो सत्ता पक्ष में लोग बैठे हुए हैं उनके तरफ से, और जो सहयोगी हैं वो क्या कुछ करते हैं। फिलहाल rabri devi का जो पोस्ट, जो तस्वीरें जो हम आपको दिखा रहे हैं, एक बार फिर से देख लीजिए तस्वीरें। ये तस्वीरें rabri devi के 10 सर्कुलर आवास की तस्वीरें हैं और ये तस्वीरें बता रही हैं कि किस तरीके से सुबह सुबह लालू प्रसाद यादव जब गौशाला चले जा सकते हैं, तेजस्वी जब गौ माता की सेवा कर सकते हैं, तो फिर राबड़ी खेतों में काम क्यों नहीं कर सकती हैं। दरअसल rabri devi जब बिहार की मुख्यमंत्री बनी थी तब उन्हें कई तरीके से कोसा गया था, खेतों में काम करने वाली, घर में काम करने वाली, अनपढ़ गंवार, और अब राबड़ी उन तमाम चीज़ों का जवाब दे रही हैं। एक तरफ rabri devi खेतों में काम कर रही हैं, दूसरी तरफ बिहार विधान परिषद के अंदर जो इनकी उम्मीदवारी थी वो निर्विरोध चुने जाने की थी और आज और कल यानी 14 और 15 तारीख को उसकी घोषणा होनी थी। दोनों ही तथ्यों में rabri devi ने मैसेज दे दिया है कि अब जो है सियासी साल, चुनावी साल और सियासत करने वाले लोग और सियासी घर में जो काम होते हैं उसका काम कम और राजनीतिक मायने ज़्यादा निकाले जाते हैं।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.